हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे और आपकी नेट की प्रिपरेशन भी बढ़िया चल रही होगी। दोस्तों, हम लोग एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यू सीरीज। ये सीरीज आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाली है NTA UGC NET history के एग्जाम के लिए। दोस्तों, आपने प्रिपरेशन तो पूरी कर ली होगी और मुझे पता है आपकी जो प्रिपरेशन है इस टाइम नेक्स्ट लेवल पर है और आप रिवीजन भी कर रहे होंगे। इसके बावजूद फिर भी हम आप लोगों के लिए एक सीरीज लेकर आ रहे हैं जिस सीरीज के अंदर हम लोग मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। इस सीरीज के अंदर केवल मात्र उन्हीं प्रश्नों को शामिल किया जा रहा है जिनकी पूरी पूरी संभावना है नेट के एग्जाम में आने की। तो ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाली है। नेक्स्ट दिन में आपको एक वीडियो मिल जाएगा इसका, और हम चैप्टर वाइज जो है 20 से 25 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो पूरे पूरे नेट में आने की संभावना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट से, ताकि आपका टाइम भी वेस्ट ना हो। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है? ठीक है, वर्ण शब्द का उल्लेख सभी को पता है, ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद के 10वें मंडल के अंदर हमको वर्ण शब्द का उल्लेख मिलता है और जो पुरुष सूक्त है उस खंड के अंदर हमें वर्ण व्यवस्था का उल्लेख मिलता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं हम लोग। प्रसिद्ध 10 राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? ठीक है, आपके ऑप्शन है गंगा, ब्रह्मपुत्री, कावेरी, पुरुषणी। सही आंसर है पुरुषणी नदी। पुरुषणी नदी को बोला जाता है रावी नदी। ठीक है, 10 राजाओं के बीच में जो युद्ध हुआ था ये पुरुषणी नदी पर हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में अस्पृश्यता का आधार क्या था? अनटचेबिलिटी। ठीक है, अनटचेबिलिटी का बेस क्या था वैदिक काल में? आप सभी लोग जानते हैं ऑक्यूपेशन के आधार पर अनटचेबिलिटी को डिफाइन किया जाता था, तो व्यवसाय आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? गायत्री मंत्र आप सभी लोग जानते हैं, ऋग्वेद के अंदर हमें गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित आश्रमों को क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। आप सभी को पता है 4 आश्रम होते थे और 4 आश्रम को 25 वर्ष के अवधि में इनको निर्धारित किया गया है। तो पहला जो आपका आश्रम है वो कौन सा है? ब्रह्मचारी आश्रम, जो चलता है एक से पच्चीस वर्ष। दूसरा आता है गृहस्थी आश्रम, जिसमें आप वैवाहिक जीवन में प्रवेश कर जाते हैं पच्चीस से पचास वर्ष। और उसके बाद वानप्रस्थ आश्रम आता है पचास से पिचहत्तर वर्ष तक, जिसमें आप वन की ओर प्रस्थान करते हैं, वानप्रस्थ जंगल में चले जाते हैं। नेक्स्ट जो है वो है संन्यास, पिचहत्तर के बाद आप संन्यास में प्रवेश करते हैं। Right option A. Now Ayurveda अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम, सर्वप्रथम वाले बहुत सारे क्वेश्चन नेट में पूछे जाते हैं, किसमें मिलता है? ठीक है, तो ये मिलता है आपको अथर्ववेद के अंदर। अगला है पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः था, क्या था उनका धर्म? किस, किसकी बात हो रही है? पूर्व वैदिक में आर्यों के धर्म की बात हो रही है। वो प्रकृति की पूजा करते थे और साथ में यज्ञ भी करते थे। ठीक है, प्रकृति पूजा और यज्ञ। अगला प्रश्न है ऋग्वैदिक धर्म था, जो ऋग्वेद काल का धर्म था वो किस तरह का था नेचर में, उसका नेचर क्या था? नेचर की बात की जा रही है तो वो था बहुल देववाद। ठीक है, बहुत सारे देवी देवताओं की पूजा की जाती थी। नेक्स्ट है ऋग्वेद काल में जनता निम्न में से मुख्यतः किसमें विश्वास करती थी? ऋग्वेद काल के अंदर बलि होता था, कर्मकांड व्यवस्था होती थी, आडंबर थे। ठीक है, नेक्स्ट है गोत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग। ठीक है, गोत्र शब्द, गोत्र शब्द का सबसे पहले हमको मिलता है ऋग्वेद के अंदर। ठीक है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, ये एक को कथन ए और दूसरे को कारण आर. ठीक है, कथन वाले प्रश्न आते हैं, ये मैंने आपको पहले भी अच्छे से समझाए थे, अगर आप नहीं समझे होंगे तो यहाँ पर आप अच्छे से समझ पाएंगे। ठीक है, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। हमारे को क्या करना होता है, पहले दोनों स्टेटमेंट को पढ़ना होता है। ए मीन्स हमारा एक स्टेटमेंट होती है और आर हमारा रीजन होता है, कारण होता है, और ये इसको बोलते हैं एजर्शन। ठीक है, तो स्टेटमेंट क्या है? स्टेटमेंट है कि आरंभिक आर्य जो अनिवार्य तो पशुचारी थे, यानी कि पशुपालन करते थे, ना ही ऐसी कोई राजनीतिक संरचना विकसित नहीं थी जिसे प्राचीन तथा आधुनिक अर्थ में राज्य के रूप में माना जा सके। ठीक है, अब हम लोग पढ़ लेते हैं कारण को। कारण क्या बोलता है? कारण बोलता है कि राजतंत्र वैसा ही था जैसा कि जनजातीय मुखिया तंत्र, जनजाति का एक क्या है, मुखिया होता था, उसी तरह का वहां पर राजतंत्र विद्यमान था।
शब्द का प्रयोग होता है, यानी कि मुखिया तंत्र शब्द का प्रयोग होता है, जो मुख्यतः एक सेनापति था और जो अपने लोगों पर शासन करता था, किसी विशेष स्पष्टीकरण पर नहीं था। ठीक है, तो पहली स्टेटमेंट भी आपकी सही है। जो आर्य व्यवस्था थी उसमें पशुचारी लोग, पशुचारी उनका व्यवसाय था और जनजाति का एक मुख्य होता था। तो आपका जो राइट आंसर है वो है ए। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं मैत्रेय संहिता। मैत्रेय संहिता का संबंध है, ये किससे संबंधित है मैत्रेय संहिता? ये है सामवेद से संबंधित। नेक्स्ट प्रश्न है, ऋग्वेद के किन मंडलों को वंश मंडल कहा जाता है? वंश मंडल से आपका क्या अभिप्राय है? जो सबसे प्राचीन मंडल थे, मतलब जिनका जो उद्भव है, जिनका जो विकास है सबसे पहले हुआ। तो इसमें वंश मंडल द्वितीय और सप्तम, द्वितीय से सप्तम, यानी कि दो से लेकर जो सात तक है, दो से लेकर सात तक के मंडल को बोला जाता है वेश मॉडल। ठीक है, और जो पहला और दसवां मंडल है ये बाद में जोड़े गए हैं, पहलवा, पहला, दसवां, आठवां, नौवां, ये मंडल जो है ये बाद में ऋग्वेद के अंदर शामिल किए गए। अब है कौन सा वेद ग्रंथ, वेद जो है कौन सा, यहाँ पर सा आएगा, कौन सा वेद गद्य एवं पद दोनों में लिखा गया है? एकमात्र ऐसा वेद है जो गद्य और पद में लिखा गया है, यह है यजुर्वेद। नेक्स्ट है सर्व प्रथम स्तूप। स्तूप शब्द का प्रयोग का उल्लेख किसमें मिलता है? ठीक है, Bodh dharm में क्या है, स्तूप बनाए जाते थे। आपने सांची का स्तूप देखा होगा, है ना। तो इसका प्रयोग हमको सबसे पहले मिलता है ऋग्वेद में। ये एक शब्द है स्तूप। ठीक है, नेक्स्ट, वैदिक ग्रंथों में उपयुक्त रीत शब्द। ठीक है, ये किससे संबंधित है? रीत शब्द। रीत शब्द किससे संबंधित है? ये है नैतिक व्यवहार से संबंधित, नैतिकता से संबंधित है। प्रश्न नंबर 17, उद्दालक आरुणि एवं उनके पुत्र जो श्वेतकेतु के बीच ब्रह्मा और आत्मा की अभिन्नता के विषय में प्रसिद्ध वार्तालाप किसमें वर्णित है? तो ये जो वार्तालाप है ये हमको मिलता है छंदोग्य उपनिषद के अंदर। ऋग्वेद में उल्लिखित यव, यव शब्द किस कृषि उत्पादन हेतु उपयुक्त किया गया है? यव का जो प्रयोग है वो हुआ है जौ के लिए, जौ को बोला जाता है यव। नेक्स्ट है नचिकेता और यम के बीच सुप्रसिद्ध संवाद उल्लिखित है, किसके अंदर मिलता है हमको ये? ये मिलता है कठोपनिषद के अंदर, ठीक है। इससे क्या है, आपका रिवीजन बिल्कुल फास्ट हो जाएगा, इसलिए मैं जल्दी जल्दी करा रहा हूँ ताकि आपका जो टाइम है वो बर्बाद ना हो और वीडियो भी ज़्यादा लंबा ना हो, ठीक है। नेक्स्ट है पुरुषमेध यज्ञ का उल्लेख सर्वप्रथम किस में मिलता है? आप सभी जानते हैं पुरुषमेध जो यज्ञ है इसका उल्लेख हमको सबसे पहले गोपथ ब्राह्मण के अंदर मिलता है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना। जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर ज़रूर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि सभी को इसका बेनिफिट मिल सके। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं।